जहां एक और सीत लहर और कोहरे ने जन जीवन को अइस्ट वैस्ट कर दिया है वहीं दूसरी और कोहरे की वज़ा से बदमास भी सक्रिय हो गए है जी हाँ आपको बता दे कि उत्राखंड में कोहरे और सीत लहर का परको बढ़ता जा रहा है जिसकी वज़ा से पूरे दिन कोहरे की चादर बनी रहती है जिसमें गाडियों की स्पीड को भी कम कर दिया है और वानों की आवाजाई भी बहुत कम हो चुकी है ऐसा ही एक वाकिया रूर्की के मंगलोर से सामने आया है जहां पर नारसन के पुलिश्चोंकी के चेदर के अंदरगत गंग नहर के पास बदमासों ने दिन दाढ़े एक लूट की वारदात को अंजाम दिया है